मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार, मेरा नाम है नितेश जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं अनाच के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे MBF कंपनी की ब्रम्होज 44 जी हां दोस्तों ब्रम्होज चुमालिस दवाई के बारे में इस वीडियो के माधियम से आपको ब्रम्होज चुमालिस की तमाम तरे की उपियोगलता बताइंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोस के बारे में भी बताएंगे कितनी मातरा में आपको ब्रमोज दवाई लेनी है, कितने लीटर पानी के साथ में इसका घोल करना है और कितनी क्या-क्या विशेषता हैं इसकी कैसे काम करती है, कौन सी फसल में काम करती है, कौन से मौसम में काम करती है अन्य कोई दवाई मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते हैं ये तमाम जानकारियां देंगे दोस्तों वीडियो के मध्य में महत्वपून बातों के हिस्से में और वीडियो के अंत में जैसा कि आप हर वीडियो के अंत में देखते हैं दवाई करते समय आपको क्या-क्या सावधान या रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे दोस्तों तो दोस्तों बने रहे हमारे साथ में और अब भी तक भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजे अगे दोस्तों शुडवात करते हैं कि इसका उपयोग आप मुख्य रूप से धान, गेहु, गन्ना, अद्रक, मिर्च, हल्दी, मुंफली और प्याज पर कर सकते हैं बताई गई तमाम फसलों पर इसका उपयोग आप कर सकते हैं अब बात करते हैं दोस्तों इसके टेकनिकल नाम की फिप्रोनिल 4% WW formulation में हैं और थायमेथोकसम 4% WW SC formulation में हैं जो की ये दर्शाता है कि ये दवाई कहीं ने कहीं कीट नाशक है थायमेथोकसम और फिप्रोनिल दोनों ही कीट नाशक के टेकनिकल है अब दोस्तों बता देते हैं फटा फट से इसकी डोज मात्र 450 एमिल प्रती एकड के हिसाब से आपको इसकी डोज लेनी है एक एकड में दोस्तों ध्यान रखिए 10 spray tank लगाने हैं 10 spray tank कौन से जिसमें एक टैंक में 16 लीटर पानी माता है तो उसी इसाब से अगर मैं एक spray tank की डोज बताऊं तो मात्र 45 एमिल आपको डोज लेनी है 45 एमिल एक spray tank में और एक एकड में 450 एमिल जियां दोस्तों बताई गई डोज की इसाब से यह आपको दवाई करनी है अब बात कर लेते हैं दोस्तों महत्वपून बातों की जियां दोस्तों यह फल छेदक मक्षी, ब्राउन प्लांट हॉपर, वाइट फ्लाए, तेला, लीफ माइनर, एफिट जैसेड्स, हरा मच्छर और सभी प्रकार के हॉपर को यह कंट्रोल करता है और इसका रिजल्ट आपको 25 दिन के भीतर देखने को मिल जाएगा 25 दिन तक इसका असर बरकरार रहता है सभी तरह के रस चूसक कीटों को नश्ट करता है सकिंग पेस्ट कितने भी हो उन सभी को नश्ट करता है इसके इस्तिमाल के बाद खेत में नमी बनी रहनी चाहिए जितनी अच्छी नमी होगी उतनी अच्छी दवाई फैलेगी सभी जगें जाकर यह एक व्यापक स्पेक्ट्रम कीट नाशक है जो आप चाहे पौधे पे डालो, पत्ती पे डालो, जड़ पे डालो, जमीन पे डालो ऑटोमेटिक जहां कीट पे पहुँचना होता है, वहां तक पूरे पौधे को कवर कर लेता है प्रारंबिक कीट कारवाई पर इसकी सिफारिश की जाती है फर्स्ट इस्प्रे में अगर आप इसको डालते हैं तो बहुत अच्छा यह नियंतरन करके देता है यह संपर्क के साथ-साथ पेट की क्रिया के साथ एक प्रणा लिगत कीट नाशक है जो उसकी चेपचे शमता को खतम कर देता है इसलिए उसको लक्वा मार के वो कीट वही पर ही मड जाता है और उसके साथ-साथ यह एक वैकल्पिक रसायन अनु है जो प्रतिरोध निर्मान की संभावनाओं को खत्म करने में मदद करता है इसका लंबी अवधी तक का नियंतरन है जैसा कि मैं बोल रहा हूं 20-25 दिन तक इसका असर बरकरार रहता है ये लाबकारी कीडों के लिए तुलनात्मक रूप से सुरक्षित है और जैसे मित्र कीड जो होते हैं हमारे साब केचवे गिंडोले आदी उनके उपर तुलनात्मक रूप से सुरक्षित है ये पौधे की जड़ खिलाने और पौधे को ताकत देने के लिए बहुत महत्वपोन घुमिका निभाती है क्योंकि पौधा जब रोग निरोगी रहेगा, हरा भरा रहेगा और किसी तरह का कीट पतंग उस पे नहीं रहेंगे तो पौधा आटोमेटिक फुटान लेगा और जिसी वज़े से उसकी उपजव शक्ती पैदावाश शमता में भी इजाफा होगा जो मिटी के कीट मिटी में छीपे रहते हैं और इन्हें नियंत्रित करना मुश्किल होता है ये मिटी में रहता है और लंबी अबधी के लिए मिटी के कीट से जड़ो को उतक शुरक्षा पदान करता है कहने का मतलब यह है दोस्तों कि जो दूसरी दवाईयां मिट्टी के अंदर की कीटों को नहीं मार पाती है वो भी ये बहुत ही सफलता पूरवक मारती है नियंतरित करती है और इसका असर बहुत लंबा बना रहता है इसलिए पौधा मिरोगी हश्ट पुष्ट और रोग्रति रोधक शक्ती से भरपूर रहता है और इसलिए पौधे में किसी प्रकार की कोई भी चैपचे की दिक्कत नहीं आती है यह थी तमाम महत्वपून जानकारियां और अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से कीटों को यह मारता है यह आपको चित्र के जरीय समझा रहे हैं जैसे डोडे की स॑ंडी, चुर्दा यह हरीिल्टें और केटरपिलर जतनी बड़ी इल्ट को भी मारता है और हरे कियो को भी मारता है इस प्रकार यह तrophy की डूसरी प्रकार की था कीट दिखने वाले तो इतनी साइस का कीट इतनी क कि साइज का कीट मच्छर सकिंग पैस सभी को यह कंट्रोल करता है तमाम तरह के hoppers को यह मारता है तो कीट नाशक के रूप में अगर आप इसको first spray में उपयोग में लेते हैं तो बहुत ही जबरदस्त इसका परिणाम आपको देखने को मिलता है और अगर आपको leaf blast जो रोग लगता है brown spot जो रोग लगता है stem water, leaf folder, neck blast, BLB जो धान में neck blast लगता है BLB, bakanay, sheath blight, BPH, dirty pennical यह सभी तरह की बिमारियों पर control करता है अगर आप इसको पहले ही डाल देते हैं तो यह बिमारियों को आने ही नहीं देता है अगर बाद में डालते हैं तो बिमारी को उसी दिन से control करने की पूरी पूरी भरसक प्रयास करता है दोस्तों इसका result बहुत अच्छा है यह चित्र हमने इसलिए दिखाए है ताकि यह आपको बता सकें कि यह कितना विस्तारित रूप से काम करता है और इसकी कितनी अच्छी शक्ती है कि यह तमाम तरह के छोटी से बड़ी इल्ट को पूरी प्रभावी ढंग से नियंतरित करता है अब बात कर लेते हैं सावधानियों की जे दोस्तों सावधानियों रखना वेहर ज़रूरी है बच्चों को इन दवाईयों की पहुंस से बहुत दूर रखना है लिक्विट दवाई है तरल पदार्त में अच्छे ढंग से हिलाकर ही बोटल को उप्योग में लेना है साफ बाल्टी में, साफ पानी लेना है और फिर इसका गोल करना है और डंडे के माध्यम से गोल को लाना है और जितना हो सके दोसतों कभी भी आप दवाई च्छड़काव करते समय हात के दस्ताने, मूप ए मास्क हमेशा लगाय रखें और दवा छिड़काव करने से पहले अच्छे ढंग से आहार ले लें भूके पेट कभी भी दवाई का स्प्रे नहीं करें हवा से विपरीद दिशा में कभी भी दवाई का स्प्रे नहीं करना है दोस्तों जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में स्प्रे करना है ताकि दवाई का वेस्ट नहीं हो आज पास के खेतों में जाके ना लगे आपके शरीर पर वापस आ करना लगे और दवाई बिल्कुल पूरी तरीके से बूंद बूंद उसका उपयोग हो जाए जब भी स्प्रे करें तो अच्छी नमी में सुबह के समय और शाम के समय स्प्रे करें दिन में स्प्रे करने से बचें ये एक इंसेक्टिसाइड दवाई है लेकिन इसके साथ आप अन्य कोई फंजी साइड या कोई लिक्विड फर्टिलाइजर मिला सकते हैं कोई PGR भी मिला सकते हैं, कोई जाइम या एसिड भी मिला सकते हैं, कोई किसी प्रकार का नुकसान नहीं होगा, लेकिन खर्पतवार नाशक दवाई, हर्भी साइड दवाई आपको नहीं मिलानी है, बहतर परिणाम के लिए हमेशा नैपसेक, स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नॉजल का ही प्रियोग करना है, दोस्तों, बॉटल का पूरा प्रियोग करने के बाद में, जो खाली बॉटल बसती है, उसको तोड़के, क्रश करके, आबादी से दूर जमीन में आपको गार देना है, अन्ये किसी भी दूसरे उप्योग में उस बॉटल को, खाली बॉटल को नहीं लेना है, मदुमक्षी पालन के शेतर में, मचली पालन के शेतर में, आपको दवाई का प्योग बहुत ही सावधानी पूर्वक करना है, हवा और पानी के माध्यम से उन दोनों को ही नुकसान नहीं पहुँचना चाहिए, अन्तिम आवेदन जब भी आप दवाई का करें, उसके 20 दिन के बाद में आपको फसल गटाई करनी है, ये बात का आपको बिल्कुल गांठ बान कर यात रखना है, आशा करते हैं दोस्तों, ये तमाम सावधानी आप अक्षर शेय अमल में लाएंगे, जब भी आप ब्रमोस चुमालिस दवाई करेंगे, ब्रमोस 44 का था ये वीडियो, आने वाले वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे, MBF कंपनी के काला सोना दवाई के बारे में, जया दोस्तों, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा, तो आपने कुछ भी नहीं देखा, बहुती ज़ादा व्यापकता से, विस्तारित रूप से, और संपून जानकारी देने की कोशिश करिये, एगरिकल्चर के इतिहास के अभी तक के सबसे सर्वश्रेश्ट प्रड़क्ट के बारे में, सबसे सर्वश्रेश्ट दवाई के बारे में, तो दोस्तों, देखना न भूलेएं, आगे आने वाला वीडियो, आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे, यह हम आशा करते हैं, पूर्ण विश्वाश भी है हमें, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हों, तो प्लीज इन्हें अन्य किसान भाईयों तक जरूर पहुचा है, ताकि सारी अच्छी जानकारी उनको मिल सके, खेती को आसान बना पाएं, और अपने मुनाफे को दोग वीडियोज की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे, और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे, दोस्तों नमस्कार